Hello friends, welcome to our channel The Value Knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों, अगर आप कोई competitive exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो आज हम आपके लिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आए हैं जो बहुत सारे एग्जाम्स और इंटरव्यूज में पूछे गए हैं और आगे जाके भी पूछे जा सकते हैं। तो चलो फिर दोस्तों शुरू करते हैं कुछ ऐसे क्वेश्चन जो आपको कोई भी इंटरव्यू और एग्जाम क्लियर करने में मदद करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहला जो क्वेश्चन है जो हमने पिछले वीडियो में पूछा था, वो कौन सा जानवर है जो सारे काम हाथ से नहीं अपनी नाक से करता है? और दोस्तों इसका आंसर था हाथी। तो दोस्तों IQ से रिलेटेड ये क्वेश्चन था, बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर सही दिया। आपका IQ सच में बढ़ रहा है। हमारे वीडियो ऐसे रेगुलरली देखते रहो जिससे नॉलेज आपका और बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसी कौन सी चीज़ है जो हमेशा काली होती है, यूज़ करने पर लाल हो जाती है और परिणाम सफ़ेद निकलता है? तो दोस्तों कॉमन सेंस से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। यहाँ पे आपका IQ test होगा, थोड़ा सा आपको दिमाग पे जोर लगा के अलग से सोचना पड़ेगा। और इसका आंसर है दोस्तों कोयला। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो दोस्तों generalknowledge से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, बहुत सारे exams में ये पूछा गया है और आपको इसकी जानकारी जरूर होनी चाहिए। इसका आंसर है दोस्तों वाटर और ऑक्सीजन। सो दोस्तों पानी और ऑक्सीजन मानवीय शरीर में सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक पहेली है दोस्तों, दौड़ दौड़ कर दूर समुंदर से आती है और किनारे पर आकर के खो जाती है। तो दोस्तों ये पहेली बहुत सारे exams में पूछी गई है और इसका आंसर है दोस्तों लहरें। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, वन ट्रिलियन यानी कितने होते हैं? तो दोस्तों generalknowledge से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, बहुत सारे exams और इंटरव्यूज में ये पूछा गया है, आपको इसकी जानकारी जरूर होनी चाहिए दोस्तों। और एक ट्रिलियन यानी होते हैं दोस्तों एक लाख करोड़, यानी अगर आप एक पे बारह जीरो दे देंगे तो वो होते हैं वन ट्रिलियन। और दोस्तों वन मिलियन और वन बिलियन कितने होते हैं, इसको लेके बहुत सारे लोगों को बहुत कन्फ्यूजन है, तो हमने उसके ऊपर एकदम एक स्पेशल वीडियो बनाया है, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो देख सकते हो जिससे आपका पूरा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वह क्या है जो नीम और करेले से भी कड़वा होता है? तो कॉमन सेंस से रिलेटेड एक क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सारे इंटरव्यूज में इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं। ये एक IQ test करता है दोस्तों, एक ट्रिकी क्वेश्चन है और इसका आंसर है दोस्तों सच यानी ट्रूथ, जो कि नीम और करेले से भी कड़वा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक पहेली है, ना खुद सोवे ना सोने दे, तन का मटका भर भर ले। तो दोस्तों ये पहेली बहुत सारे exams में पूछी गई है और इस तरह की बहुत सारी paheliyan पूछी जाती है। तो दोस्तों ये सारी paheliyan आप ठीक से याद करके रखो। इसका आंसर है दोस्तों खटमल। और नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा कौन सा वाहन है जो सर के ऊपर से चला जाता है फिर भी आपको कुछ नहीं होता है? तो दोस्तों कॉमन सेंस से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, यहाँ पे भी आपका IQ test होगा, थोड़ा सा आपको अलग से सोचना पड़ेगा। बहुत सारे इंटरव्यूज में ऐसे ट्रिकी क्वेश्चंस आते रहते हैं।
और इसका आंसर है दोस्तों हवाई जहाज यानी एरोप्लेन, जो आपके ऊपर से निकल जाता है फिर भी आपको कुछ नहीं होता। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे पहले सूर्यास्त कहाँ पर होता है? तो generalknowledge से रिलेटेड ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सारे exams में ये आता रहता है। और इसका आंसर है दोस्तों कन्याकुमारी। तो कन्याकुमारी ऐसी जगह है जहाँ पे सबसे पहले सनसेट होता है। और दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन, जो ना कभी था, जो ना जो ना कभी होगा, पर वह है, बताइए क्या? तो दोस्तों ये भी एक कॉमन सेंस से रिलेटेड ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। बहुत सारे इंटरव्यूज में इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं और अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के भेजो। अगले वीडियो में हम आपको इसका आंसर देंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि किसने किसने इसका आंसर सही दिया। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे 10 क्वेश्चन जो आपको कोई भी इंटरव्यू और एग्जाम क्रैक करने में मदद करेंगे। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारे ऐसे gk के क्वेश्चंस, कॉमन सेंस से कॉमन सेंस के क्वेश्चंस, IQ के क्वेश्चंस और बहुत सारा generalknowledge शेयर किया है। ये सारे क्वेश्चंस आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो तो हमने आपके साथ कुछ ऐसी वेबसाइट्स भी शेयर की है जिन पे आप काम करके अच्छी खासी कमाई कर सकते हो और वो भी घर बैठे। तो दोस्तों हमारे वीडियोस रेगुलरली देखते रहो, हमारे वीडियोस को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और आप अपने लाइफ में तरक्की कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही था। जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, कुछ और इंपॉर्टेंट नॉलेज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।